हेलो फ्रेंड्स योगी स्पाइसी धाबा में आपका सागत है तो आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी टेस्टी और फूले फूले पॉपकॉर्ण तो देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या लगेगा कुकिंग ओईल पॉपकॉर्ण का मक्का इस टाइप का पॉपकॉर्ण का मक्का होता है किसी भी ग्रोसरी स्टोर या फिर सुपर मार्केट में आपको इजी लिए अवलेबल होगा इस तरह उस पे लिखा होता है पॉपकॉर्ण मक्का पॉपकॉर्ण नमक और हल्दी और फ्रेंड्स आज हम कूकर में पॉपकॉर्ण बना रहें तो पॉपकॉर्ण बनाने के लिए हमें कूकर का रिंग और विसल निकाल लेना है तो चलिए पॉपकॉर्ण बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले एक कूकर में हम थोड़ा सा cooking oil डालेंगे अब हमारा तेल थोड़ा सा गरम हो गया है अब हम इसमें हमारे मक्का पॉप्कॉर्ण डालेंगे अब हम इसमें थोड़ी सी हल्टी अड़ करेंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक अड़ करेंगे अब हमें थोड़ा सा हिलाना है अब हमें कुकर को मीडियम फ्लेम पर इससे हिलाते रहना है देखिए क्या आपको पॉप्कॉर्ण की आवाज सुनाई दे रही है तो फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे और सुन पा रहे होंगे जैसे हमारे कुकर की कुकर में से आवाज आना बंद हो जाए तो गैस को हम आफ कर देंगे और कुकर ठंडा होने पर हम उसमें से अपनी पॉप्कॉर्ण निकाल लेंगे तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पॉप्कॉर्ण कितने अच्छे बने हैं तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये पॉप्कॉर्ण की रेसिपी पसंद आए तो मेरे रेसिपी को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नीचे दिये गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें तो देखिए फ्रेंड्स दो मिनिट में हमारे पॉप्कॉर्ण बनके रेडी है और होममेट गरम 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 पॉप्कॉर्ण बहुत ही खाने में स्वादिश लगते हैं तो आप जरूर इसे ट्राइ करें तो मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक कियर बाइ